Welcome to exam तक। आज है 4 जुलाई और 4 July 2021 के बनने वाले सभी मोस्ट इंपॉर्टेंट Current Affairs के क्वेश्चन हम लोग इस वीडियो में करने वाले हैं। साथ में मैं आपको बताऊंगा हर एक क्वेश्चन के साथ में डिटेल में एक्सप्लेनेशन एंड साथ में आपको मैप से भी समझाऊंगा। लास्ट में एक क्वेश्चन पूछूंगा जिसका आंसर जो है आपको कमेंट बॉक्स में करना है। तो पूरा कंप्लीट वीडियो ध्यान से जरूर से देखिएगा। इसकी क्विज एंड पीडीएफ जो आपको Telegram पर मिल जाएगी, सो मेक श्योर ज्वाइन जरूर से कर लेना। इसकी Current Affairs की पीडीएफ आपको सभी दिन की पीडीएफ एक साथ में वेबसाइट पर भी मिल जाएगी, सो उसका लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। अब स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। और यहाँ पर पहला क्वेश्चन कौन सा है? हाल ही में उत्तराखंड के नए ग्यारहवें मुख्यमंत्री कौन बने हैं? और ये बहुत ही ज्यादा चेंजिंग पॉइंट है। जिस तरह से 2017-18 में बाकी सारे स्टेट में जैसे तमिलनाडु में स्पेशली चेंज हुए थे बहुत सारे सीएम, उसी तरह से आज उत्तराखंड में हो रहे हैं बहुत सारे सीएम चेंजेस। 2021 में अभी ये तीसरे मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं और तीसरे मुख्यमंत्री बन भी चुके हैं। ये बनेंगे पुष्कर सिंह धामी। आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। पहले थे त्रिवेंद्र सिंह रावत जो कि लगभग 3-4 साल से थे। 2017 में जब यहाँ पर असेंबली में इलेक्शन हुआ था उसके बाद ही यही थे त्रिवेंद्र सिंह रावत। लेकिन इस साल की शुरुआत में फरवरी मंथ में त्रिवेंद्र सिंह ने इस्तीफा दिया और फिर बने तीरथ सिंह रावत, जो कि मतलब बहुत ज्यादा चर्चा में रहते थे उल्टे गलटे बयानों के कारण। एंड अभी जो इन्होंने भी इस्तीफा दे दिया और पुष्कर सिंह धामी जो है ये बने हैं नए मुख्यमंत्री। इनका बैकग्राउंड जान लीजिए। पहले तो ये बहुत युवा है, ठीक है ना, 45 इयर्स इनकी एज है। तो उत्तराखंड के यंगेस्ट चीफ मिनिस्टर है ये, इंपॉर्टेंट याद रखना है। एंड ये उत्तराखंड से ही आते हैं। एंड जाहिर सी बात है अगर बात की जाए ये उत्तराखंड के जो है युवा भाजपा मोर्चा के अध्यक्ष भी रह चुके हैं। इसके अलावा 2 बार के एमएलए रह चुके हैं। एंड ये जो है आरएसएस में बहुत टाइम से काम कर चुके हैं। तो ये जो है आरएसएस से जुड़े हुए थे एंड ये अभी बने पुष्कर सिंह धामी जो है नए मुख्यमंत्री। अच्छा, उत्तराखंड में इतने सारे सीएम चेंजेस क्यों हो रहे हैं? तो काफी सारी कंडीशन है। एक मेन है वहां पर जो है बीजेपी के अंदर भी गुट विरोध हो चुका है इसी कारण से। अब इसका सॉल्यूशन क्या होगा? इसका सॉल्यूशन जाहिर सी बात है अगले साल जो है फरवरी मार्च में यहाँ पर होने वाले इलेक्शन, सो इलेक्शन के बाद फिर, फिर से असेंबली बन जाएगी नहीं और फिर से कोई अच्छा मुख्यमंत्री बन जाएगा। और बार बार मुख्यमंत्री चेंज होना भी किसी स्टेट के लिए अच्छी बात नहीं है, बहुत ही खराब बात होती है, फिर सारा का सारा काम भी रुक जाता है। एंड ये तो एक ही पार्टी के तीनों ही चीफ मिनिस्टर बने, ऐसा तो बहुत कम देखा जाता है। एक ही पार्टी बार बार अपने चीफ मिनिस्टर को चेंज कर रही है, जैसे कोई ऑफर चल रहा है। 60 एमएलए है, ये तो अच्छा हुआ अभी स्टार्ट हुआ है, 4 साल पहले हो गया होता तो लगभग लगभग सभी 60 मुख्यमंत्री बन जाते, ठीक है ना। तो ये सब बस मैंने ऐसे ही बोल दिया, ये सब आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। पुष्कर सिंह धामी का नाम याद रखना, आने वाले एग्जाम में आपसे एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट रहेगा, ठीक है ना। अगर बात करें उत्तराखंड की, थोड़ा सा मैं आपको उत्तराखंड के बारे में इंपॉर्टेंट बता देता हूँ। तो उत्तराखंड जो है ना ये उत्तर प्रदेश से अलग हुआ। उत्तर प्रदेश राज्य से कब हुआ अलग हुआ? तो ये सन 2000 में अलग हुआ। एक्चुअल में सन 2000 में 3 स्टेट अलग बने थे। छत्तीसगढ़ बना था एमपी से, बिहार से बना था झारखंड एंड उत्तर प्रदेश से बना था उत्तराखंड। ये तीन जो है अलग अलग बने थे।
तो ये आपको याद रखना। उत्तराखंड, उत्तराखंड की कैपिटल क्या मिलेगी? तो देहरादून है उत्तराखंड की कैपिटल, जहां पर इंडियन मिलिट्री एकेडमी भी स्थित है, आईएमए, ठीक है ना। इसके अलावा पिछले साल जो है त्रिवेंद्र सिंह रावत ने घोषणा की थी गैरसैंण को नई राजधानी बनाने को, तो गैरसैंण है उत्तराखंड की नई समर कैपिटल, ये भी थोड़ा सा आपको याद रखना। उत्तराखंड की राज्यपाल कौन है? तो बेबी रानी मौर्य जो है ये उत्तराखंड की प्रेजेंट टाइम में राज्यपाल है, आपको याद रखना। असेंबली में 60 सीटें हैं यहाँ पर, ठीक है ना, मतलब विधानसभा की 60 सीटें हैं, ठीक है ना। तो ये सब आपको उत्तराखंड के बारे में थोड़ा सा याद रखना। मैप में आपको उत्तराखंड कहाँ पर मिलेगा? वैसे तो मैं आपको इंडिया का मैप बहुत कम दिखाता हूँ, वर्ल्ड मैप काफी दिखाता हूँ, लेकिन आज जो है इंडिया का मैप दिखा दूँ, स्पेशली उत्तराखंड के लिए मैंने लाया है। ये इंडिया का मैप आप लोग पूरा मोटे मोटे तौर पर देख पाएंगे। ये है अपना प्यारा भारत इंडिया। एंड इसमें अब हम लोग जब इनसाइड जाते हैं, उत्तर स्टेट की तरफ जाते हैं, तो यहाँ पर मैं आपको ऊपर से ही बताना स्टार्ट करूंगा ताकि सबको याद रहे। काफी सारे मेरे भाई होंगे जिनको याद नहीं होगा। ये है लद्दाख और जम्मू कश्मीर, दो केंद्र शासित प्रदेश, हिमाचल प्रदेश उसके जस्ट नीचे आते हैं। एंड लद्दाख जो है ना ये केंद्र शासित प्रदेश में सबसे बड़ा है क्षेत्रफल के हिसाब से। इसके पास भले ही पीओके नहीं हो, अक्साई चाइना नहीं हो, लेकिन भारत सरकार इनको सब भारत का ही पार्ट मानती है। फिर इसके बाद यहाँ पर पंजाब मिलेगा, तो इस साइड में मिलेगा उत्तराखंड, नीचे हरियाणा है। पंजाब हरियाणा भी पहले एक ही स्टेट हुआ करते थे, ठीक है ना। उसके बाद ये जो है हरियाणा अलग होता 63 में या 7 में। उसके बाद यहाँ पर आपको मिलेगा ये उत्तर प्रदेश, आप लोग देख पाएंगे। अब उत्तराखंड की अगर बात की जाए तो उत्तराखंड के बारे में आपको मैप में क्या याद होना चाहिए, ये किन किन राज्यों के साथ जो है सीमा बनाता है। तो अब आपको इस मैप में क्लियर हो गया होगा कि उत्तराखंड जो है किन किन के साथ सीमा बनाता है। यहाँ पर मिलेगा आपको ऊपर जो है हिमाचल प्रदेश, ठीक है ना। यहाँ पर सॉरी एक सेकंड में इसको जो है क्लोज कर लेता हूँ साइड बार में थोड़ा सा, ठीक है ना। एंड उसके बाद यहाँ पर आपको जो है थोड़ा सा ज्यादा ही जूम हो गया, लेकिन कोई बात नहीं। यहाँ पर आपको दिख रहा होगा ये जो है शिमला, मतलब यहाँ से हिमाचल प्रदेश के साथ बॉर्डर बनाता है। यहाँ से आपको मिलेगा यह हरियाणा का बॉर्डर। यहाँ पर मिलेगा अगर बात की जाए तो उत्तर प्रदेश का बॉर्डर, यानी कि तीन स्टेट के साथ ये बॉर्डर शेयर करता है। यहाँ पर अगर बात की जाए तो ये उत्तर प्रदेश है, ये हरियाणा है, हरियाणा एंड यहाँ पर जो है हिमाचल प्रदेश है। इस तरफ बनाता है नेपाल के साथ, जहां पर है काला पानी विवाद एंड लिपुलेख दर्रा भी यहीं पर है। अच्छा, यहाँ पर तीन दर्रे, एक तो माना दर्रा है, एक नीति दर्रा है एंड एक है लिपुलेख दर्रा। तो ये तीनों उत्तराखंड के इंपॉर्टेंट दर्रे भी याद रखने हैं, माना दर्रा, हम्म, नीति दर्रा और लिपुलेख दर्रा। इसके अलावा यहाँ पर चाइना के साथ ये बॉर्डर शेयर करता है। तो ये सब कुछ उत्तराखंड के बारे में छोटे छोटे तौर पर जो है मैंने आपको बता दिया। ये देख सकते हैं आप लोग article, Uttarakhand gets new chief minister who is BJP Pushkar Singh Dhami. तो ये होने वाला है 11 chief minister of Uttarakhand and youngest chief minister of Uttarakhand. 2 times जो है अगर बात के एमएलए रह चुके हैं, 2012 में पहली बार एमएलए बने थे। नेक्स्ट सेकंड क्वेश्चन, हाल ही में किससे जो है टोक्यो पैरालंपिक के लिए ध्वजवाहक के रूप में चुना गया? तो पहले तो ये वर्ड ध्यान से सुन लीजिए, पैरालंपिक है, यानी कि आपको पता होगा टोक्यो में ओलंपिक हो गए जुलाई अगस्त में, जैसे ही ये ओलंपिक खत्म हो गए उसके जस्ट बाद टोक्यो में ही स्टार्ट होंगे पैरालंपिक एंड ये होंगे अगस्त सितंबर में। तो टोक्यो पैरालंपिक के लिए ध्वजवाहक किसे चुना गया? ये चुना गया मरियप्पन थंगावेलु को। इनका नाम याद रखना, तमिलनाडु स्टेट से आता है एंड 2020 में इनको जो है राजीव गांधी खेल रत्न से सम्मानित किया था। आपको पता होगा पांच लोगों को, जिसमें रोहित शर्मा भी थी, रानी रामपाल भी थी, इनमें ये भी थे मरियप्पन थंगावेलु, जिनको मिला था अगर बात करें खेल रत्न अवार्ड। एंड ये जो है टोक्यो पैरालंपिक में जो है अगर बात करें ध्वजवाहक के रूप में जो है जाएंगे, तो ये थोड़ा सा आपको इंपॉर्टेंटली याद रखना। टोक्यो में आपको पता होगा इस बार ओलंपिक हो रहे हैं 2020 वाले। Rio gold medalist, Rio Olympic में इन्होंने गोल्ड मेडल जीता था 2016 में एंड थंगावेलु अभी जो है जाएंगे पैरालंपिक्स में, इस बार भी इनसे काफी ज्यादा उम्मीद है। वैसे इंटरेस्टिंग फैक्ट्स में आपको बताऊं, भारत जो है ओलंपिक से ज्यादा मेडल जो है पैरालंपिक्स में जीतता है। ये रियो डी जेनेरियो में भी हमने देखा था, तो रियो डी जेनेरियो में देखा था, जिस तरह से टोक्यो में भी उम्मीद है इन लोगों से बहुत ज्यादा। नेक्स्ट है थर्ड क्वेश्चन। थर्ड क्वेश्चन है, हाल ही में जो किस भारतीय पहलवान पर जो है दो साल का बैन लगाया गया, प्रतिबंध लगाया गया डोपिंग विवाद के लिए? तो ये जो है अगर बात करें सुमित मलिक पर ये विरोध लगाया, मतलब सुमित मलिक पर जो है दो साल का बैन लगाया गया है। अब ये बैन किसने लगाया है? तो इनकी जो है एक एजेंसी है पूरे वर्ल्ड के लिए, UWW यानी कि यूनाइटेड वर्ल्ड रेसलिंग, ये जो है स्पोर्ट्स गेमिंग बॉडी है जिसका हेडक्वार्टर मिलेगा आपको स्विट्जरलैंड में। 1912 में स्थापना हुई थी एंड इसने अभी इन पर जो है सुमित मलिक पर दो साल का जो है बैन लगाया, ये थोड़ा सा याद रखना। सुशील कुमार भी बहुत ज्यादा चर्चा में रहते हैं, आपको पता होगा एक केस के कारण अभी भी है चर्चा में। इन्होंने 2012 एंड 2008 में जो है अगर बात करें सॉरी 2012 एंड 2016 में इन्होंने जो है मेडल जीते थे ओलंपिक में, सो ये भी इंपॉर्टेंट है सुशील कुमार। नेक्स्ट है यहाँ पर जो है चौथा क्वेश्चन, फोर्थ क्वेश्चन कौन सा है? सरकार ने किस संस्था के अध्यक्ष की सेवानिवृत्ति की आयु जो है 62 वर्ष तक जो है इंक्रीज कर दी है? तो ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। LIC के जो भी चेयरमैन होंगे उनकी मैक्सिमम एज अब 62 होगी, ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। पहले 60 थी, अभी जो है इनकी एज को बढ़ाकर 62 कर दिया, अमेंडमेंट हुआ है, तो ये आपको याद रखना। LIC life insurance corporation of India, ये आपको याद रखना है। इसका हेडक्वार्टर मिलेगा मुंबई में, 1956 में स्थापना हुई थी। एंड एम आर कुमार जो है ये है प्रेजेंट टाइम में इसके अध्यक्ष, ये थोड़ा सा आपको याद रखना। LIC के बारे में 1956 में स्थापना हुई थी, मुंबई महाराष्ट्र में हेडक्वार्टर मिलेगा और एम आर कुमार जो है ये LIC के अध्यक्ष हैं। तो ये LIC की अभी जो है चेयरमैन है, उनका 62 तक एज बढ़ा दी, ये थोड़ा सा याद रखना है।
ये देख सकते हैं आप लोग एलआईसी के बारे में, यहाँ पर यही है एमआर कुमार है, 1956 में स्थापना हुई थी, मुंबई में हेडक्वार्टर मिलेगा। ये है Indian government on insurance and investment corporation, ठीक है ना। नेक्स्ट अगर बात की यहाँ पर ये देख सकते हैं आर्टिकल भी है इंडिया टीवी का, government extend retirement age of LIC chairman to 62 years, ठीक है ना। एंड ये अभी जो है अगर बात करें 1960 में जो रेगुलेशन एक्ट बना था उसमें अमेंडमेंट्स किया है। नेक्स्ट है पांचवा क्वेश्चन, हाल में भारतीय सेना ने कितने शॉर्ट स्पेन अगर बात करें ब्रिजिंग सिस्टम, यहाँ पर ये गलत टाइप हो गया तो शॉर्ट स्पेन ब्रिजिंग सिस्टम जो है ये कितने शामिल किए इंडियन आर्मी में, 12 शामिल किए और टोटल 100 शामिल किए जाएंगे अगले दो साल के अंदर अंदर। अच्छा ये क्या है ब्रिजिंग स्पेन, आपको पता होगा इंडिया बॉर्डर शेयर करता है विद चाइना एंड पाकिस्तान, ठीक है ना। तो इनके साथ बॉर्डर में काफी सारी जगह पर, कुछ जगह पर नहर आएगी, कुछ जगह पर खाई आएगी, छोटे छोटे जगह, तो वहां पर ऐसा तो नहीं कि परमानेंट जो है ब्रिज बना देगी इंडियन आर्मी, उसमें कॉस्ट बहुत ज्यादा लगेगी। तो ये है शॉर्ट स्पेन ब्रिजिंग सिस्टम, जिसमें क्या होगा, अगर जैसे ये गड्ढा है बीच में, तो यहाँ से इंडियन आर्मी को इस तरफ जाना है तो ये आएगा 8 से 10 मिनट में ये ब्रिज बना देगा एंड इसके ऊपर से टैंक वगैरह सब कुछ जा सकते हैं, उसके बाद इनको वापस साथ में लेकर जा सकते हैं। मतलब ये कितना अच्छा होगा, ये इंडियन आर्मी के लिए बहुत हेल्पफुल रहेगा। अभी जो है Indian army chief M M Naravane साहब एंड राजनाथ सिंह जी ने जो है इनको शामिल किया है। एंड ये है टोटली स्वदेशी मेड इन इंडिया, डीआरडीओ ने इसका डिजाइन किया है एंड एलएनटी ने इसका जो है कंस्ट्रक्शन किया है। एलएनटी आपको पता होगा लार्सन एंड टुब्रो, ये भी एक बड़ी कंपनी, इसके बारे में भी आपको याद रखना है। तो इसने बनाए हैं, डीआरडीओ ने डिजाइन किया है और शामिल हुआ है इंडियन आर्मी में, ये बहुत हेल्पफुल रहेगा। अभी बारह शामिल किए हैं और एंड the end सौ जो है टोटल शामिल किए जाएंगे short span bridging system. Next अगर बात की, ये देख सकते हैं आप लोग आर्टिकल भी है the print का, army focused on bridging capability against Pakistan and China, induct 12 indigenous bridge. Indigenous मतलब स्वदेशी ब्रिज, ठीक है ना। तो ये जो है स्वदेशी ब्रिज है, जिसमें अगर बात की जाए 10 मीटर का जो है शॉर्ट स्पेन ब्रिजिंग सिस्टम होगा, ये इस तरह से आएगा एंड ये जो है एकदम मतलब समतल हो जाएगा, उसके ऊपर से कुछ भी जा सकते हैं, ठीक है ना। तो ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। नेक्स्ट है छठा क्वेश्चन, हाल ही में कैबिनेट ने भारत नेट परियोजना को मंजूरी दे दी है, ये कितने राज्यों में लागू होगी? अभी शुरुआती तौर पर जो है भारत नेट परियोजना को कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है। वैसे आपको पता होगा नरेंद्र मोदी ने जो है 2020 की 15 अगस्त को ये कहा था कि वो जो है गांवों को फाइबर ऑप्टिकल केबल से जोड़ेंगे। तो यही है भारत नेट परियोजना, जिसमें सभी गांवों को जो है फाइबर ऑप्टिकल केबल नेटवर्क से जोड़ना, ताकि हाई स्पीड जो है इंटरनेट पहुंच सके गांवों तक। तो ये जो है 16 राज्यों में भी लागू की जाएगी। इसमें ज्यादातर स्टेट जो है उत्तर पूर्व के हैं, साथ में बहुत सारे राजस्थान वगैरह ये स्टेट भी है। तो ये आपको याद रखना, मोटे मोटे तौर पर 16 राज्यों का नाम याद रखने की कोई जरूरत नहीं, क्योंकि आने वाले टाइम में पूरे भारत में भी होगी है। तो ये जरूर याद रखना। भारत नेट परियोजना क्या है, तो ये जो है गाँव में इंटरनेट कनेक्टिविटी पहुंचाने के लिए फाइबर ऑप्टिकल केबल के लिए है एंड 16 राज्यों में लागू की गई है हाल ही में। नेक्स्ट है सातवां क्वेश्चन, 4 जुलाई को किस देश का जो है स्वतंत्रता दिवस मनाते हैं? तो ये तो अब सबको पता ही होगा, स्वतंत्रता दिवस किसका मनाते हैं? 4 जुलाई को। 15 अगस्त को अपना होता है और अमेरिका का होता है 4 जुलाई को। ये आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। अमेरिका जो है 1776 में जो है ये आजाद हो चुका था, इंडिपेंडेंस हो चुका था। किन से हुआ था? तो ये भी यूके वालों से ही हुआ था, इन अंग्रेजों से ही हुआ था। अमेरिका भी, जिन्होंने हमको 1947 में छोड़ा, इनको 1776 में ही छोड़ दिया था। तो ये आपको याद रखना है। यूएस का जो है स्वतंत्रता दिवस कब मनाते हैं, ये क्वेश्चन अगर एग्जाम में बनता है तो 4 July is the correct option, काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहता है। यूएस के अभी राष्ट्रपति कौन है? जो बाइडेन राष्ट्रपति है, जो कि 46वें नंबर के हैं। अगर बात करें अमेरिका के राष्ट्रपति, अमेरिका के पहले राष्ट्रपति कौन थे? जॉर्ज वॉशिंगटन जो थे वो अमेरिका के पहले राष्ट्रपति थे। यहाँ की राजधानी क्या है? तो वॉशिंगटन डीसी जो है ये कैपिटल है। एंड ये किस नदी के किनारे? पोटोमैक नदी के किनारे वॉशिंगटन डीसी, आपको इंपॉर्टेंट याद रखना। यहाँ पर वर्ल्ड Bank, आईएमएफ, इन सभी के हेडक्वार्टर मिलेंगे आपको इन द वॉशिंगटन डीसी। इसके अलावा अमेरिका की उपराष्ट्रपति कौन है? तो कमला हैरिस जो है ये अभी जो है अमेरिका की उपराष्ट्रपति है। उनपचासवीं जो है ये उपराष्ट्रपति इसी साल इलेक्शन हुए, तो इसलिए आपको याद रखना। अमेरिका में राष्ट्रपति उपराष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है? 4 वर्ष का होता है। नेक्स्ट यहाँ पर आठवां क्वेश्चन, अगले वर्ष प्रकाशित होने वाली नाथूराम गोडसे की जो है जीवनी, और ये इसके जो है लेखक कौन होने वाले? नाथूराम गोडसे आपको पता होगा महात्मा गांधी के हत्यारे। तो इनकी जो है अभी एक ऑटोबायोग्राफी नहीं है, बायोग्राफी आने वाली है, जिसके लेखक है धवन कुलकर्णी। तो ये आपको याद रखना है, धवन कुलकर्णी। अब एक क्रिकेटर भी है तो उनको मत समझ लेना, ये है एक फेमस ऑथर जर्नलिस्ट जो ये पुस्तक लिखने वाले हैं नाथूराम गोडसे। तो ये आपको थोड़े से याद रखना। ये था आज का इंपॉर्टेंट Current Affairs का वीडियो। I hope कि आपको काफी अच्छा लगा होगा। अगर वीडियो अच्छा लगता ना तो वीडियो को डेफिनेटली लाइक करो, शेयर करो सभी WhatsApp, Facebook and Telegram channel पर। कल के सवाल कौन सा है? तो डॉक्टर्स डे 1 जुलाई को मनाते हैं। इसके अलावा 1 जुलाई को और कौन सा डे मनाया जाता है? जीएसटी डे मनाया जाता है। इसके अलावा एसबीआई का स्थापना दिवस भी मनाते हैं। ये सभी आपको इंपॉर्टेंट याद रखना है। आज का क्वेश्चन कौन सा है? तो किस राज्य में स्थित रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य? सिंपल सा क्वेश्चन ये है कि रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य को जो है ये किस राज्य में स्थित है जिसको हाल ही में टाइगर रिजर्व का दर्जा दिया गया? इसका आंसर कमेंट बॉक्स में लिखिए। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को दबा दीजिए एंड Telegram को ज्वाइन कर लीजिए। साथ में मैं आपको बता दूं कोस्ट गार्ड की एक नई वैकेंसी आई है जिसके बारे में EXAM tak की वेबसाइट पर फुल इन्फॉर्मेशन आ चुकी है। ये देख सकते हैं आप लोग कोस्ट गार्ड वैकेंसी। तो इसके बारे में डिटेल के लिए आप गूगल पर सर्च कर सकते हैं EXAM tak. मिलते हैं एक नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।